Hello everyone, I am Archana Anandan और आज का ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि ये वैकेंसी से रिलेटेड वीडियो है और पटना हाई कोर्ट का वैकेंसी निकला है। आपको पता ही है 2023 के लिए जो वैकेंसी निकला है। टोटल पोस्ट जो है ये 550 पोस्ट है एंड सबसे इम्पॉर्टेंट है कि एग्ज़ाम कभी होना है, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कभी से भरा जाना है। तो ये सिक्स फैब्स 2023 से ही स्टार्ट हो चुका है और लास्ट डेट जो है ये सात तीन मतलब सात मार्च 2023 तक है इसका लास्ट डेट। बहुत शॉर्ट में देखेंगे, मैं पूरा का पूरा एप्लीकेशन फॉर्म आपके सामने खोल के नहीं रखूँगी, पूरा नोटिफिकेशन नहीं लेके आई हूँ क्योंकि आप सब खुद परेशान हैं सिक्सटी एट बीपीएससी की प्रिपरेशन को लेके, बीएसएससी की प्रिपरेशन को लेके और बीपीएससी असिस्टेंट के लिए, और उसमें मैं एक दो घंटे आपका लेना नहीं चाहती हूँ। इन शॉर्ट जो काम की चीज़ें हैं वो देखिए और जाइए। और इन शॉर्ट मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ कि ऑलरेडी हमने बहुत सारी वीडियोज़ इससे रिलेटेड अपलोड कर चुके हैं, उसका एक आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा, वो आप देख सकते हैं। और भी जो कुछ बाकी है वो वन बाई वन सब कुछ हम कंप्लीट करवाते जाएंगे। सो लास्ट डेट जो है वो सात मार्च है और पेमेंट डेट जो लास्ट है वो नौ मार्च तक आपको पेमेंट कर देना है। एग्ज़ाम का डेट जो है वो तीस तारीख तक, तीस अप्रैल को दिया है, लेकिन ये टेंटेटिव है, चेंज भी किया जा सकता है। ओके, फिर आ, हम देखने वाले हैं यहाँ पे कि टोटल पोस्ट जो है ये 550 है और ग्रुप बी लेवल का ये पोस्ट है, सेवेंथ लेवल का पोस्ट है और इसका पे स्केल काफ़ी अच्छा होता है, forty four thousand nine hundred से लेके one lakh forty two thousand four hundred तक होता है। सीट्स जो है ये आ, कौन से क्लास को, कौन से कैटेगरी को कितना सीट्स एलोकेट किया गया है ये भी देख लीजिए आप। फीमेल के लिए आपको पता है कि 35% रिजर्वेशन है, जिसकी वजह से 189 सीट्स जो है ये 550 सीट्स में ये फीमेल के लिए है 189 सीट्स। और बाद बाकी आ, में जो क्या डिस्ट्रीब्यूशन है वो भी हम देख लेते हैं। अनरिजर्व सीट जो है ये 238 सीट है और शेड्यूल कास्ट के लिए 88 सीट है जिनको 16% रिजर्वेशन है और शेड्यूल ट्राइब्स के लिए फाइव परसेंट फाइव सीट है जिसको जिनको वन परसेंट रिजर्वेशन है and extra backward category 99 seat है, 18% रिजर्वेशन दिया गया है और जो बैकवर्ड क्लास है उनके लिए 66 सीट्स है, 12% इनको रिजर्वेशन है। फिर एक्स्ट्रा वीकर सेक्शन जो है ये इनके लिए 52 सीट्स हैं और 10% इनके लिए आरक्षण है और जो फिजिकली हैंडीकैप्ड है उनके लिए 22 सीट्स हैं। तो ये है सीट्स एलोकेशन जो हमने देख लिया इन शॉर्ट। और नेक्स्ट हम देखने वाले हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म फ़ी क्या होने वाला है। तो ये अनरिजर्व के लिए, बीसी के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए और ईबीसी के लिए ट्वेल्व हंड्रेड होने वाला है और एससी एसटी एंड जो फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं उनके लिए सिक्स हंड्रेड फ़ी होने वाला है। तो बेशक फ़ी ज़्यादा है बट पोस्ट भी काफ़ी अच्छा है। क्वालिफिकेशन जो है ये ग्रेजुएशन होना चाहिए एनी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, किसी भी सब्जेक्ट में भी चलेगा, ऐसा कुछ स्पेसिफिक नहीं है कि यही सब्जेक्ट होना चाहिए। एंड uh, ये कंपलसरी है कि आपके पास कंप्यूटर डिप्लोमा कोर्स का सिक्स मंथ का आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए किसी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। तो ये तो आज के डेट में सबके पास होता ही है, अगर नहीं होता है तो आपको पता है कि क्या करना है। और uh, उसके बाद देख लेते हैं एज क्राइटेरिया क्या क्या है, किस एज तक कौन सी कैटेगरी के लोग फॉर्म भर सकते हैं, फिलअप कर सकते हैं। तो ये अनरिजर्व कैटेगरी की और ई डब्ल्यू एस मेल जो है ये थर्टी सेवन ईयर्स तक है इनका एज ग्रुप, एज क्राइटेरिया। और अनरिजर्व ई डब्ल्यू एस फीमेल के लिए है फोर्टी ईयर्स और बैकवर्ड क्लास और extra backward class male female के लिए है फोर्टी ईयर्स और S C S T male female के लिए है फोर्टी टू ईयर्स और वही हैंडीकैप्ड जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए है, कैंडिडेट्स हैं उनके लिए है फोर्टी सेवन ईयर्स। बात करने वाले हैं सिलेबस की जो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है और मैं आपको बता दूं कि मैंने बहुत पहले से इसकी तैयारी स्टार्ट कर रखी है और बहुत सारे वीडियोस हमने हिंदी से रिलेटेड डाले हैं, इंग्लिश से रिलेटेड डाले हैं, करंट अफेयर्स जीए से रिलेटेड डाले हैं। तो आप वन बाई वन सारे वीडियोस को देख सकते हैं। एंड सिक्सटी एट बीपीएससी के बाद हमारा फुल्ली फोकस्ड ये रहेगा and BPSC assistant and BSSC exam रहेगा। तो don't worry about that, one by one हर एक चीज़ को हम कंप्लीट करेंगे। जनरल अवेयरनेस और करंट मिला के, दैट इज़ करंट अफेयर्स और जीके स्टैटिक पोर्शन मिला के आपसे 25 क्वेश्चन पूछा जाना है और ये स्पेशली कहाँ कहाँ से पूछा जाना है ये मैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करवाऊंगी और वहाँ वहाँ से हम क्वेश्चन रोज़ का 100 क्वेश्चन एटलीस्ट प्रैक्टिस करेंगे। रीजनिंग और मैथ्स मिला के 25 क्वेश्चंस पूछे जाने हैं जिसका वन बाय वन पूरे शॉर्टकट ट्रिक्स फॉर्मूलाज के साथ हम कंप्लीट करेंगे। इंग्लिश जनरल 25 क्वेश्चंस पूछे जाने हैं और हिंदी जनरल 15 क्वेश्चंस पूछे जाने हैं। कंप्यूटर जो है ये 10 क्वेश्चंस बेसिक नॉलेज का पूछा जाएगा, ठीक है। ये कंप्यूटर यहाँ के भी हम थाउजेंड क्वेश्चंस करके जाएंगे, इतना काफ़ी है, सबका कम से कम इतना तो क्वेश्चन हम करके जाएंगे। बात आती है रिटन टेस्ट की, मेंस एग्जाम की, तो उसमें आपको दो पेपर लिया जाएगा, that is general English descriptive nature का है और जनरल हिंदी ये भी डिस्क्रिप्टिव नेचर का है। जनरल इंग्लिश जो है ये 60 मार्क्स का पूछा जाएगा जिसमें 24 मार्क्स तो मिनिमम आने चाहिए और वही हिंदी 40 मार्क्स का रहेगा जिसमें से 16 मार्क्स आपको गेन करने हैं मिनिमम। फिर थ्री आवर्स का ये एग्ज़ाम है और आपका जो प्रीलिम्स एग्ज़ाम है ये टोटल हंड्रेड मार्क्स का है। मिनिमम क्वालिफाइंग जो है ये फोर्टी है मार्क्स और इससे तो कुछ होना जाना है नहीं, कट ऑफ डिपेंड करता है। और प्रीलिम्स टेस्ट जो है आपका वो दो घंटे का है।
मेंस में आपको थ्री आवर्स मिलेंगे इन दो सब्जेक्ट्स के लिए काफ़ी है, टोटल टाइम है ये। और कंप्यूटर टेस्ट जो है ये आपका क्वालिफाइंग नेचर का है, सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है। और लास्ट में आता है आपका final round that is interview जो दस मार्क्स का है और वो जो है उसमें आपको तीन मार्क्स गेन करना है। सी आपने प्रीलिम्स में क्वालिफाई किया है, आप मेंस में पहुँचे, देन मेंस में अगर आपके अच्छे मार्क्स हैं तो सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं आपके इंटरव्यू में सेलेक्ट होने के। ये आपकी पर्सनालिटी पर डिपेंड करता है, आपके इंटरव्यू पर डिपेंड करता है और इंटरव्यूअर से आप कैसे कैसे पेश आते हैं उस पर डिपेंड करता है। तो वन बाय वन मैं बताना चाहूँगी कि मेरा जो स्टेप रहेगा क्या रहेगा आपकी प्रिपरेशन में। सबसे पहले तो मैं इंग्लिश का आपको हर एक जो टॉपिक है उससे मिनिमम 500 500 क्वेश्चंस तो ज़रूर कंप्लीट करवाऊंगी थ्योरी के साथ, कुछ कुछ जो आपको जानना ज़रूरी है। उसके बाद हिंदी का हमने बहुत सारा वीडियो कंप्लीट कर रखा है, सिर्फ एक टॉपिक कोई बाकी है, क्रिया एंड क्रिया विशेषण बाकी है, वो मैं कंप्लीट करूँगी जहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं। और कंप्यूटर की बात मैं करूँ तो यहाँ पे मैं एटलीस्ट थाउजेंड क्वेश्चंस का सेट आपके पास लेके आऊँगी। और जीके जीएस के लिए सबसे बेहतरीन कि मैं आपके लिए क्या करूँगी कि रोज़ का थाउजेंड सॉरी रोज़ का हंड्रेड क्वेश्चन मैं लेकर आऊँगी, जिसमें आपका करंट अफेयर्स भी रहेगा और जो स्टैटिक पोर्शन है जीके का वो भी रहेगा। प्लस में हम लोग सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ के सबसे पहले जो हम देखेंगे वो देखेंगे प्रीवियस ईयर कि प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चंस है वो किस टाइप के आज तक पूछे गए हैं और उसी के बेसिस पे हम अपनी प्रिपरेशन करेंगे। एटलीस्ट तीन चार साल का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम ज़रूर देखेंगे और फिर टेन प्रैक्टिस सेट्स जो हैं वो हम बनाएंगे। तो ये सारा का सारा हम देख के जाएंगे। और लास्ट में बात आती है मैथ्स एंड रीजनिंग की। तो आप कितने भी वीक हो मैथ्स एंड रीजनिंग में, लेकिन इतने सारे शॉर्टकट ट्रिक्स आपको बताए जाएंगे हमारे चैनल के माध्यम से कि आप at least at least seventy percent question तो आप कवर करके आओगे ही आओगे। तो ये मेरा स्ट्रैटेजी रहने वाला है और यही स्ट्रैटेजी मैं फॉलो करने वाली हूँ आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए। और 68 बीपीएससी एग्ज़ाम के बाद रोज़ का आपको इसमें फोर वीडियोस मिलेंगे, जिसमें आपको एक वीडियो हिंदी का मिलेगा, एक वीडियो आपको मिलेगा मैथ्स और रीजनिंग का शॉर्टकट ट्रिक्स के लिए, और एक आपको वीडियो प्रोवाइड किया जाएगा हिंदी के लिए, और एक इंग्लिश हिंदी और शॉर्टकट ट्रिक्स के लिए, और एक जीके जीएस करंट अफेयर्स के लिए मिलेगा। जो कंप्यूटर की बात हम कर ले तो ये दो सेट्स में मैं कवर करूंगी 500 500 क्वेश्चन, इतना देख के जाना आप, इतना काफ़ी है। और कुछ फार्मूलाज, कुछ शॉर्टकट कीज़ वगैरह है वो एक बार आपको लिस्ट प्रोवाइड कर दिया जाएगा। सो, बने रहिए A9 Education के साथ। अगर हमारी मेहनत पसंद आती है तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।
और 68 बीपीएससी के लिए काफ़ी सारी आ, हमने वीडियोस अपलोड कर रखी हैं। आज भी हम तीन चार वीडियोस अपलोड करने वाले हैं। आज रात के दस तारीख के बारह एक बजे तक आपको वो वीडियो मिल जाएगा, आप नेक्स्ट डे देख सकते हैं। और आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं, आपका एग्ज़ाम बहुत अच्छा जाए और हमारे साथ आप मेंस की प्रिपरेशन में लगिए, यही हमारी मनोकामना है। Thank you so much.